तो दोस्तों, आज अगस्त की 26 तारीख है और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ इस बहुत ही खूबसूरत से पौधे जिसको कि crepe jasmine, mini chandni, small chandni, Chinese tiger या और भी इस तरह के बहुत से नामों से जाना जाता है, ये पौधा बहुत ही खास रहता है। इस पौधे की जो खास बात है, इस तरह से देखिए, इस प्लांट में गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, बंचेस में फ्लावरिंग करता है और परमानेंट होने के साथ साथ ये जो प्लांट है ये समर फ्लावरिंग रहता है। इसका मेन जो ग्रोइंग सीजन है या फ्लावरिंग सीजन है वो समर सीजन, गर्मी का मौसम रहता है। बहुत ज़्यादा सर्दी का जो मौसम रहता है इस प्लांट का रेस्ट या डोरमेंसी का समय रहता है। उस समय पर इसकी जो पत्तियाँ हैं वो गिरने लगती हैं, येलो होने लगती हैं और ये पौधा फूल नहीं दे पाता। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ इस प्लांट के लिए जो स्पेशल fertilizer है, अगर आपके पास ये पौधा है और वो अच्छे से फ्लावरिंग नहीं करता तो इसके लिए कौन सा जो fertilizer है वो देना सही रहता है वो आपके साथ शेयर करूंगा। कौन से सॉइल मिक्स में कौन सी प्लेस पर इसको ग्रो करना सही रहता है, ये सब शेयर करूंगा। सबसे पहले आपको बता दूं कि चांदनी के इस पौधे में आपको नर्सरीज पर दो से तीन तरह की जो वैरायटीज़ हैं वो देखने को मिलती हैं। एक तो देखिए इसकी ये सिंगल वाली ग्रीन वाली वैरायटी रहती है, दूसरी इसकी वेरीगेटेड लीव्स वाली वैरायटी रहती है जिसकी लीव्स के अंदर वेरीगेशन रहता है, और एक इसमें डबल पेटल की वैरायटी रहती है जिसमें फ्लावर का साइज़ थोड़ा बड़ा रहता है, जिसको डबल चांदनी भी बोलते हैं। उसकी लीव्स और फ्लावर्स का साइज़ थोड़ा सा बड़ा रहता है। ये जो प्लांट है ये एक परफेक्ट ऑप्शन है अगर आपके पास कुछ गार्डन में या गमले में कोई ऐसी जगह है जहाँ पर हाफ डे सनलाइट रहे, वहाँ पर ये अच्छे से ग्रोथ करता है और अच्छे से फ्लावरिंग भी करता है। गर्मी की बहुत ज़्यादा जब तेज़ धूप रहती है उस समय पर इसको आप थोड़ा सा सेमी शेड दीजिएगा तो ये पौधा सही से चलता रहता है। दूसरा, अगर आप इस प्लांट को ज़मीन में ग्रो कर रहे हैं, ऐसी जगह पर प्लेस किया है जहां पर ग्राउंड में इसको लगाया गया, तो वहां पर आप इस प्लांट को फुल सनलाइट में प्लेस कीजिएगा। इस प्लांट की दूसरी जो खासियत है वो ये कि ये खुद ब खुद एक ऊपर कैनोपी जो है वो डेवलप करने लगता है और इसके जो फ्लावर्स हैं वो ऊपर की साइड में इस तरह से टिप साइड में रहते हैं। आप नोटिस करेंगे, देखिए ऊपर की साइड में इसके जो बंच हैं फ्लावर्स के वो निकल कर आते हैं। और एक बार इसके जो फ्लावर्स खिलने पर एक तो ये पौधा जो है वो कंटिन्यू फ्लावरिंग करता है, दूसरा इसके फ्लावर्स खिलने पर दो से तीन दिन ईजिली जो है वो प्लांट पर सर्वाइव भी करते हैं। तो बहुत खूबसूरत सी ऑप्शन है आपके गार्डन के लिए। अगर बात करूं इसके नर्सरी प्राइस की तो इस प्लांट का जो प्राइस है वो थोड़ा कम रहता है। इसके जो प्लांट्स हैं नर्सरीज पर अगर आप छोटे प्लांट्स लेने जाएंगे तो वो ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर मैच्योरिटी पर डिपेंड करेगा। इसके थोड़े से बड़े प्लांट फिफ्टी हंड्रेड रुपीज़ की रेंज तक आपको ईजिली मिल जाएंगे। क्योंकि ये पौधा कटिंग से ईजिली ग्रो कर जाता है। इस समय इसको कटिंग से ग्रो करने का मानसून का जो सीज़न रहता है वो बेस्ट टाइम रहता है। इसकी आप कटिंग्स को पेंसिल टाइप जो थिक कटिंग्स रहती हैं उसको आप डायरेक्ट सॉइल मिक्स में, जिसमें सैंडी सॉइल रहे, दूसरा पानी में, दोनों तरह से इसकी कटिंग्स को ईजिली प्रोपागेट कर सकते हैं।
चलिए अब बात करते हैं इसकी पॉटिंग सॉइल के ऊपर। ये जो पौधा है ये मैं नर्सरी से नया लेकर आया था और जल्द ही प्लांट शॉपिंग की वीडियो में मैं और भी पौधे लेकर आया हूँ, आपके साथ शेयर करूँगा। तो इसके लिए आज मैं कुछ 10 से 12 इंच का जो गमला है वो यूज़ करने वाला हूँ। इस तरह से देखिए इस प्लांट की जो हाइट है वो बहुत अच्छी है और थोड़ा सा मैच्योर प्लांट भी कह सकता हूँ। सुंदर एक कैनोपी को डेवलप किए हुए ये पौधा है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसके लिए मिट्टी के गमले का इस्तेमाल करने वाला हूँ और जो ड्रेनेज होल है वो थोड़ा बड़ा सा रहना चाहिए, अच्छा ड्रेनेज होल, क्योंकि इस प्लांट को मॉइस्चर पसंद रहता है, अपनी मिट्टी के अंदर नमी जो है वो पसंद रहती है। इसलिए पानी ज़्यादा देर तक रुके ना, पानी ड्रेन आउट जल्दी से हो जाए और नमी बरकरार रहे, ऐसी मिट्टी इसके लिए तैयार की जाएगी। तो इसके लिए एक तो देखिए इस तरह से मैंने जो काउ डंग कंपोस्ट रहती है, जो डीकम्पोज्ड काउ डंग रहती है, मैन्योर रहती है, उसका जो है वो एक हिस्सा या 25% इस्तेमाल किया। उसके अलावा इस मिक्सचर के अंदर आप नोटिस करेंगे, देखिए इस तरह से कोकोपीट का इस्तेमाल किया है, ये भी 25% तक रहेगी। तो ये दोनों चीज़ें 25% ईच या आप 30% ईच ले लीजिए। उसके अलावा इस तरह से 40 टू 50% जो रिमेनिंग रहता है वो ये सैंडी सॉइल रहती है, रेतीली मिट्टी रहती है। तो रेतीली मिट्टी अगर आपके पास ना हो, चिकनी मिट्टी हो, तो उसको किस तरह से ठीक किया जा सकता है, रेतीली मिट्टी में टर्न किया जा सकता है, इसके ऊपर मैंने एक कंप्लीट वीडियो शेयर की थी, तो उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप वो वीडियो देख लीजिएगा। इस तरह की जो मिट्टी है ये मॉइस्चर को होल्ड करेगी, लेकिन पानी थोड़ी देर के बाद जो है वो ड्रेन आउट हो जाएगा। इन तीनों चीज़ों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगा, फिर सॉइल जो है वो 60-70% तक जो है वो पॉट में फिल कर दूँगा। चलिए रीपॉटिंग कंप्लीट करने से पहले बात करते हैं इसके लिए fertilizer के बारे में। इस प्लांट पर अगर आपके फ्लावरिंग नहीं हो रही तो कौन सा fertilizer दें, और अगर आपका प्लांट अभी ग्रोइंग स्टेज में है तो उसको कौन सा fertilizer फीड करना सही रहता है। नॉर्मली इन प्लांट्स को या ऐसे कोई भी फ्लावरिंग प्लांट्स रहते हैं जो कि ग्रीनरी को लिए लिए साथ के साथ बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं, हैवी फ्लावरिंग करते हैं, ऐसे सभी प्लांट्स को नाइट्रोजन थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है, फॉस्फोरस नाइट्रोजन के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम, और पोटेशियम और नाइट्रोजन लगभग सेम रेशो में। इसलिए ये कहना गलत नहीं होगा, आप इन प्लांट्स के लिए ऐसा fertilizer रेडी कीजिए जिसमें एनपीके की ratio two ratio one ratio two रहे, नाइट्रोजन दो हिस्से, फॉस्फोरस एक हिस्सा और पोटेशियम जो है वो दो हिस्से। अभी अभी मैंने इस प्लांट की जो पुरानी सॉइल थी उसको थोड़ा सा रिमूव किया है, इसकी रूट्स को ओपन किया ताकि ये नए सॉइल में इजीली सेट हो पाए।
इसलिए इसकी रूट्स की दोबारा से अच्छे से डेवलपमेंट के लिए इस तरह से इसको मैं थोड़ा सा फॉस्फोरस दूंगा। ये दो ग्राम के लगभग एसएसपी है, सिंगल सुपर फॉस्फेट, फॉस्फोरस का रिच सोर्स है। तो इसको सॉइल के साथ में ही यहाँ पर साइड में देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा स्प्रिंकल कर दूंगा। ये धीरे धीरे एज ए fertilizer जो है वो प्लांट को मिलता रहेगा। अभी के लिए क्योंकि हमने इस प्लांट को जो है वो पहले से ही जो काउ डंग कंपोस्ट है, काउ डंग मैन्योर है वो दी है, तो उसके अंदर इसको अच्छे से नाइट्रोजन मिलने वाली है। उसके अलावा थोड़े से माइक्रोन्यूट्रिएंट और एक्सेस नाइट्रोजन के लिए इस तरह से मस्टर्ड केक पाउडर या सरसों की खली जो रहती है, इसका एक चम्मच चार से पाँच ग्राम इस तरह से इसको भी जो स्प्रिंकल कर दूंगा इस मिट्टी की साइड में ही। जैसे जैसे रूट्स की डेवलपमेंट होगी ये सभी फर्टिलाइज़र्स को एब्जॉर्ब कर पाएगा। जब इसकी रूट्स स्टेबल हो जाएं और प्लांट अच्छे से ग्रोथ करने लगे, आपको नई ग्रोथ दोबारा से नज़र आए, तो उस समय पर आप इस प्लांट को, या आपका पौधा ऑलरेडी स्टेबल है, अच्छे से फ्लावरिंग नहीं कर रहा, तो उसके लिए आप इस प्लांट को इस तरह से muriate of potash, red potash या फिर N P K zero zero fifty, जो N P K zero zero fifty रहती है एस ओ पी, उसका इस्तेमाल कीजिएगा। उसका दो ग्राम पर लीटर जो है वो स्प्रे कीजिए। अगर आपके पास ये चीज़ें ना हो तो आप N P K nineteen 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 का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये देखिए प्लांट को अच्छे से रिपोर्ट करने के बाद मैंने अच्छे से पानी दे दिया है, ताकि पानी जो है वो, इतना पानी ज़रूर दीजिए ताकि पानी जो है वो रूट्स को ईज़िली मिल सके और प्लांट अपनी जो नई ग्रोथ है वो स्टार्ट कर सके। अभी क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी का समय नहीं है तो अभी इसको मैं हाफ डे सनलाइट में प्लेस करूँगा कुछ चार से पाँच दिन के लिए। उसके बाद चार से पाँच दिन के बाद इसको मैं फुल सनलाइट में प्लेस करूँगा। लेकिन अगर आपके वहाँ पर ज़्यादा गर्मी का मौसम हो तो आप इसको ग्रीन नेट के नीचे प्लेस कीजिएगा। अगर आप केमिकल fertilizer नहीं यूज़ करना चाहते, ऑर्गेनिक यूज़ करना चाहते हैं, तो इसके लिए बनाना पील या ऑनियन पील का जो लिक्विड रहता है वो बहुत खास रहता है, उससे भी ये पौधा बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और जो भी इसको मैं केमिकल fertilizer अब अगला फीड करूंगा वो इसको कम से कम भी बीस से पच्चीस दिन के बाद ही फीड करूंगा। तो बस दोस्तों ये थे इस प्लांट के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर की। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.